चलिए दोस्तों, आज हम बनाते हैं हरी भरी सब्जियों से कुछ अलग सा नाश्ता और हेल्दी, जो कि बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा और बहुत यम्मी और टेस्टी है। एक बार आप मेरे तरीके से बनाइए और वीडियो पूरी देखिए, स्किप मत कीजिएगा। स्किप करेंगे तो समझ नहीं आएगा कैसे बनाइए। तो इसके लिए हमने हरी भरी सब्जियाँ ले ली, बॉइल्ड पटेटो लिए, कैप्सिकम ली है, चुकंदर लिया है, बीन्स ली है, ऑनियन लिया है, हरी मिर्च ली है, कैरेट, हरा धनिया और जिंजर। तो आपके पास जो भी सब्जियाँ हो सीजनेबल, वो सारी सब्जियाँ आप जो खाते हैं बच्चे घर में वो ले लीजिए। कॉर्न हो तो कॉर्न भी ले लीजिए और सारी सब्जियों को छोटा छोटा कट कर लीजिए। दोस्तों वीडियो स्किप मत कीजिएगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन पर प्रेस, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आगे हमने इसमें ब्रेड क्रम, दो तीन ब्रेड क्रम को हमने मिक्सी जार में पीस के उसका ब्रेड क्रम बना के एक प्लेट में रख लिया। अब इधर हम जब तक एक कढ़ाई के अंदर ऑयल गरम होने रख देते हैं, तो हो सके आप फैली कढ़ाई ले लीजिएगा, क्योंकि जो हम नाश्ता बनाएंगे ना तो वो हम फैली कढ़ाई क्यों ले रहे हैं वो मैं आगे बताऊंगी। तो बस उसके लिए आप पहले एक फैल कढ़ाई ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डालिए। अब जो हमने सारी सब्जियां कट करके रखी थी ना, अब थोड़ा सा कुकिंग ऑयल जो हमने डाला था उसके अंदर आप इसकी जगह बटर, देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके अंदर सबसे पहले हमने डाली जिंजर और हरी मिर्च और प्याज, सबकी सबको हम हल्का, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस इनका कच्चापन निकालना है, हल्का सा हमें इन्हें फ्राई करना है। तो सारी सब्जियों को आप ऐसे ही फ्राई करेंगे, बस सब्जियों का कच्चापन निकल जाए। तो बस अब इसके बाद आप डालिए कैरेट डालिए इसके अंदर, और जो बीटरूट, कैप्सिकम, बस इन सबको अब आपको सॉफ्ट होने तक के फ्राई करना है। अभी आपको कोई मसाले ऐड नहीं करने। तो आगे आप ध्यान रखिए, इसमें हम आप अपने घर के किचन के बेसिक मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन हमें मार्केट स्टाइल में चाहिए तो उसके लिए हम थोड़ा कुछ अलग से मसाले ऐड करेंगे। तो जैसी सब्जियां सॉफ्ट हो गई, अब हम इसमें आलू जो बॉईल किए होते हैं उसको डाल देंगे। और उसके बाद हमने डाला है mix herb, oregano, chilli flakes, तो जो पिज़्ज़ा और पेरी पेरी मसाला और स्वाद के अनुसार नमक। तो आप सुन ने ध्यान से सुना मैंने क्या क्या मसाले यूज़ किए हैं। फिर उसके बाद आप इन्हें अच्छे से चला दीजिए। पटैटो मैशर से बिल्कुल जो आलू की गुठलियाँ हैं ना उन्हें बिल्कुल फोड़ लीजिए। तो मैं आपको मसाले फिर से बता देती हूँ, आप चाहें घर के बेसिक मसाले, गरम मसाला, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं तो आप peri peri masala, mix herb, oregano, chilli flakes इसमें डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैंने वही डाला है। तो बस इसके बाद जैस गैस बंद कर दीजिए। उसके बाद हरा धनिया डाल दीजिए। हरा धनिया डालने का इसे मिक्स करके ठंडा होने के लिए एक प्लेट में ट्रांसफ़र करके रख दीजिए। तो दोस्तों मेरे इस channel Aarti food and blog पर रेसिपी ब्लॉग आते हैं, वह आप देखिए, सपोर्ट कीजिए। तो मैंने देखिए ठंडा होने रख दिया है। वीडियो स्किप मत कीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कीजिएगा, वीडियो अंत तक देखिए।
उसके बाद हमने इसकी सैलरी बनानी है। उसके लिए हमने चार से पाँच चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है। कॉर्नफ्लोर के अंदर आप थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड कीजिए, थोड़ा पेरी पेरी मसाला ऐड कीजिए। इसके अंदर थोड़ा नमक भी होता है, सारी चीज़ें होती हैं, थोड़ा स्पाइसी होता है। तो बस इसके बाद आप थोड़ा सा इसका गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लीजिए, जिससे कि हम जो नाश्ता बनाएंगे उसकी कोटिंग अच्छी हो। तो बस अब हमने इसे मिला के सब कुछ करके इसे रख देंगे हम साइड में। थोड़ा जैसे ही पानी आप थोड़ा थोड़ा डालिए, क्योंकि एकदम से गांठ बन जाती है। तो ऐसे आप मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, तो जिससे आपको मतलब इस तरह से देखिए एकदम गाढ़ी सैलरी बन के तैयार होनी चाहिए। इसे रख देते हैं हम साइड में। तो अब हमारे ब्रेड क्रम तैयार है। आलू का जो हमने मसाला बनाया था सब्जियों का वह भी तैयार हो चुका है, और इधर हमने ब्रेड क्रम बनाए थे वह भी तैयार हैं। तो तीनों चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी हैं। अब आते हैं हम मेन टिप पर। तो अब हमें क्या करना है, और अब आपको पता भी चलेगा कि मैंने फैली कढ़ाई के बारे में क्यों कहा था। मैं एक ही कढ़ाई में सारे काम कर लूँगी, मैंने डबल कढ़ाई यूज़ नहीं की है। तो हमने ये जो आपने देखा ये आइसक्रीम स्टिक है ना, मार्केट में आसानी से मिल जाती है। ये नहीं है आपके पास तो आप चम्मच भी यूज़, लेकिन इससे करेंगे तो बिल्कुल मार्केट स्टाइल में आएगा। तो आप थोड़ा आलू का मसाला ले लीजिए, जो हमने मसाला बनाया था उसे ऐसे एक बॉल टाइप में ओवल शेप में सो इस तरीके से कर लीजिए। स्टिक फिर उसके अंदर बाद में लगाइए, फिर उसे अच्छे से मतलब ऐसे प्रेस कीजिए, मतलब ऐसे भी एकदम भी प्रेस नहीं करना है, क्योंकि आलू की भी क्वांटिटी अलग अलग होती है। कई बार आलू टाइट हो जाते हैं, कई बार आलू लूज़ भी होते हैं, तो ये आलू की क्वांटिटी के ऊपर है। तो इस तरीके से आप बनाइए और बहुत ध्यान से, बहुत आराम से आपको इसे उठाना है और सेलरी में डिप करना है। उसके बाद आप इसे ब्रेड क्रम में अच्छे से दबा दबा के, मतलब हाथ दोनों हथेली की सहायता से अच्छे से ब्रेड क्रम लगा लीजिए और जो एक्स्ट्रा है उसे झाड़ दीजिए और एक प्लेट में सारे इसी तरह से बना के रख लीजिए। तो दोस्तों पहले आपको मतलब बहुत सावधानी से ही ये काम करना है। फिर उसके बाद हमने जो फैली कढ़ाई ली उसके अंदर ऑयल डाला। ऑयल को अच्छे से गर्म करना है। गर्म करने के बाद फिर मीडियम कर देना है जैसे ये फ्राई, क्योंकि हमें इसे हॉट ऑयल में सेकना नहीं, कम ऑयल में सेकेंगे तो क्या होगा, लेयर जो है वो एकदम से ब्रेड की लेयर हट जाएगी और ऑयल काफ़ी पिएंगे फिर ये। तो आपको हॉट ऑयल रखना है, फिर उसके बाद मीडियम कर देना है। सेकते समय उलटते पुलटते ऐसे दो से तीन, तीन से चार मिनट के लिए आपको, और ये चम्मच से ही निकालने हैं, बहुत चम्मच से ही सेकिए इसे, चम्मच से ही उलटिए पलटिए, क्योंकि आप, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट हो जाता है और बहुत सावधानी से इन्हें निकालना होता है। तो सारा नाश्ता हम इसी, ये आप किसी भी टाइम बना के खा सकते हैं। तो बस ये फर्स्ट बैच तैयार हुआ, ये सेकंड बैच मैंने डाला। तो बहुत आसानी से, इसमें आपको जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है और जितने आपकी कढ़ाई में आ जाए, तो फैली कढ़ाई का मतलब यही था ना दोस्तों, क्योंकि अगर हम ओवल शेप में ऐसे गहरी कढ़ाई लेते तो वो मतलब इस तरीके से इतने बन भी नहीं पाते और क्या होता कि मतलब वो नीचे जाके बैठ जाते। तो अब क्या है कि इसे हम आराम से सेक के तैयार कर लिए हमने फैली कढ़ाई के अंदर। तो ये हमारे सिक्के तैयार हो गए, प्लेट में निकाल लिए। अब इसे हम गार्निशिंग कर सकते हैं मेयोनीज़ के साथ, या आपके पास क्रीम है घर में क्रीम के साथ। तो मेरे पास मेयोनीज़ थी, मैंने उसे एक ऐसी काम चलाओ पॉलीथीन में डाला और उससे गार्निशिंग कर दिया। तो देखिए देखने में कितने यम्मी और टेस्टी लग रहे हैं। तो इसे आप टमाटो सॉस मेयोनीज़ के साथ खाइए, बच्चों को खिलाइए और इन्जॉय करिए। और मेरे इस चैनल पर बने रहिए नई नई वीडियो के लिए। लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना, कमेंट से मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। तो कैसी लगी आपको ये मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपी?